भारत ने एक तरफ म्यांमार और बांग्लादेश के बॉर्डर पर सबसे बड़ी कार्रवाई का ऐलान किया है। जानेंगे ये एक्शन कितना ज्यादा जरूरी था। तो वहीं दूसरी तरफ अचानक से खबर आती है कि चीन के पास 400 स्टील्थ फाइटर जेट हैं और भारत क्या कर रहा है, क्या भारत सुपर राफेल खरीदेगा? जियोपॉलिटिक्स में इस वक्त बहुत कुछ चल रहा है, जानने को आपको बहुत कुछ मिलेगा। आइए जानते हैं इन खबरों को विस्तार से। फ्रांसीसी वायु और स्पेस फोर्स ने इस वक्त करीब 5.5 अरब डॉलर में 42 राफेल जेट का ऑर्डर दिया है। ये खरीद फ्रांसीसी सांसदों के Franco German Spanish future combat air system परियोजना में काफी ज्यादा देरी होने वाले चिंताओं के बीच आई है, जिसे राफेल का उत्तराधिकारी बनना है। एफएएसएफ के पास अब 2045 या 2050 से पहले फ्रांसीसी वायुसेना में प्रवेश करने की भविष्यवाणी की गई है और फ्रांसीसी रक्षा खरीद एजेंसी ने राफेल उत्पादन कॉन्ट्रैक्ट के पांचवें दौर के लिए दसॉल्ट एविएशन और उनके प्रमुख उपकरण आपूर्तिकर्ताओं थेल्स, सफरान और एमबीडीए को जानकारी दे दी है। एफएसीएफ को पांचवी पीढ़ी से आगे का विमान माना जाता है। इससे कुछ प्रमुख वित्तीय और तकनीकी रूप से एडवांस यूरोपीय देशों द्वारा वित्त पोषित किया जाता है। इसके साथ ही एफएएसएफ की कीमत राफेल से दो से तीन गुना ज्यादा हो सकती है। फ्रांस ने फिलहाल अपने स्वदेशी 4.5 पीढ़ी के राफेल पर ही भरोसा जताया है, हालांकि उसे अपग्रेड किया गया है। दूसरी तरफ भारत के पास पांचवी पीढ़ी का विमान कार्यक्रम एडवांस मीडियम कॉम्बैट एयरक्राफ्ट है, जिसे पहले ही दो स्टेप में विभाजित किया जा चुका है, आंशिक स्टील्थ और पूरा स्टील्थ। भारत का एमका प्रोग्राम अभी डिजाइनिंग के चरण पे है, जबकि चीन अपने स्टील्थ फाइटर जेट के बेड़े को बढ़ाकर 400 तक की योजना बना चुका है। पाकिस्तान ने इसी महीने चीन से stealth fighter jet J thirty one खरीदने की घोषणा की है। लिहाजा भारत के पास क्या ऑप्शंस हैं, इसको लेकर सोच विचार चल रहा है। एफसीएस प्रोग्राम तीन देशों, जिनमें फ्रांस, जर्मनी, स्पेन शामिल है, उनका एक जॉइंट प्रोग्राम है, जिसके तहत पांचवी पीढ़ी से ज्यादा का फाइटर जेट बनाना है, जो यूके और फ्रांस के बीच समान नाम वाली पिछली परियोजनाओं के आगे का हिस्सा है। वैसे आपको बता दें, इस वक्त माना जा रहा है कि सुपर राफेल, जिसे एफ फाइव प्रोजेक्ट कहते हैं, ये एफ फाइव प्रोजेक्ट में क्या भारत एंट्री ले सकता है? ऐसा इसलिए कहा जा रहा है कि भारतीय सेना के लड़ाकू विमान बेड़े में इस वक्त दो प्रमुख मुद्दा है। पहला, भारतीय वायुसेना के पास लड़ाकू विमानों की कमी है और 42 स्क्वाड्रन की तुलना में घटकर 31 रह गई है।
भारतीय नौसेना को अतिरिक्त कैरियर आधारित विमानों की जरूरत है, जबकि इंडियन एयरफोर्स पहले से ही L C M K one और एम के टू वेरिएंट में प्रत्येक के 200 से ज्यादा तक क्षमता ले जाने के लिए प्रतिबद्ध है, लेकिन इस अंतर को भरने में काफी वक्त लगेगा। राफेल इंडियन एयरफोर्स के 114 विमान प्रस्ताव के दावेदारों में से एक है और ऐसा माना जा रहा है कि भारत को भविष्य में तय करना पड़ेगा कि भारत क्या एफ फाइव प्रोजेक्ट में शामिल होगा। वैसे तो फ्रांस के राष्ट्रपति इस वक्त हमारे मुख्य अतिथि होंगे। वहीं भारत 1950 के दशक से फ्रांसीसी लड़ाकू विमान उड़ा रहा है। लड़ाकू विमान के विकल्प और लागत एक जटिल मैट्रिक्स है, लिहाजा इस बात की संभावना बन सकती है कि भारत राफेल प्लस की तरफ विचार करे। खैर, जहां एक तरफ ये सब कुछ हो रहा है तो वहीं दूसरी तरफ एक बड़ी खबर म्यांमार और बांग्लादेश बॉर्डर से निकलकर आ रही है। दरअसल अंग्रेजों ने सीमा को इस तरीके से बांटा जिसे कहेंगे कि जैसे तैसे बांटकर चले गए, बस ऐसा ही हुआ जब भारत और म्यांमार के बीच सीमा को दर्शाया गया। कुछ सीमा इस तरीके से दर्शाया गया कि एक ही गांव के दो हिस्से हो गए और एक हिस्सा चला गया म्यांमार में, एक हिस्सा रह गया भारत में। अब इसी बीच क्या हुआ, भारत सरकार ने 2018 में एक नीति लागू किया और इस नीति के तहत क्या किया कि दोनों तरफ बॉर्डर के इस पार बॉर्डर के उस पार 16 किलोमीटर तक का फ्री रिजीम दिया गया कि आप आइए, अपने रिश्तेदारों से मिलिए, अपने परिवार वालों से मिलिए। और ऐसा लगता है कि यहीं पर सबसे बड़ी गड़बड़ हो गई और हाल फिलहाल में मणिपुर में देखा जा रहा है कि इसका दुष्प्रभाव नजर आ रहा है। खुद वहां के लोग और वहां के सीएम अब धीरे-धीरे इस बात को कहने लगे हैं कि यहाँ एक समस्या है और ये समस्या उस पार से आ रही है। मादक पदार्थों की तस्करी, अवैध तौर पर घुसपैठ, हथियारों की तस्करी, ये सब कुछ बॉर्डर पर होने लगे हैं, जिसके बाद भारत ने आखिरकार एक बड़ा फैसला लिया है। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने शनिवार को घोषणा की है कि केंद्र ने लोगों की मुक्त आवाजाही रोकने के लिए भारत म्यांमार सीमा की पूरी लंबाई में बाड़ लगाने का फैसला किया है। भारत और म्यांमार दोनों देशों के बीच 1643 किलोमीटर लंबी बिना बाड़ वाली सीमा है, जो मणिपुर, मिजोरम, असम, नागालैंड, अरुणाचल प्रदेश राज्यों से होकर गुजरती है। सैन्य शासन लागू होने के बाद से तो भारी संख्या में म्यांमार के शरणार्थी भागकर भारत पहुंचते हैं। अमित शाह ने गुवाहाटी में कहा कि म्यांमार के साथ हमारी सीमा एक खुली सीमा है। नरेंद्र मोदी सरकार ने फैसला लिया है कि भारत म्यांमार सीमा सुरक्षित रहेगी और पूरी सीमा पर बांग्लादेश सीमा की तरह बाड़ लगाए जाएंगे। सरकार म्यांमार के साथ फ्री मूवमेंट रिजीम समझौते पर पुनर्विचार कर रही है और आने जाने की इस आसानी को खत्म करने जा रही है। Bharat Myanmar border free movement regime यानी कि M M आर समझौता 2018 में लागू किया गया था, पर अब यहाँ पर देखने को ये मिल रहा है कि भारत सरकार इस एक्शन को ले रही है। भारत और म्यांमार के बीच की सीमा का सीमांकन 1826 में अंग्रेजों द्वारा क्षेत्र में रहने वाले लोगों की राय के बिना ही किया गया था, जिससे इस सीमा रेखा ने प्रभावी ढंग से एक जातीयता और संस्कृति के लोगों को उनकी सहमति के बिना दो देशों में बांट दिया। वर्तमान भारत म्यांमार सीमा अंग्रेजों द्वारा खींची गई रेखा को दिखलाता है। इस क्षेत्र के लोगों के बीच सीमा पार मजबूत जातीय और पारिवारिक संबंध हैं। मणिपुर के मोरेह क्षेत्र में ऐसे गांव हैं जहां कुछ घर म्यांमार में आते हैं। नागालैंड के मोन जिले में सीमा रेखा वास्तव में लोंगवा गांव के मुखिया के घर से होकर गुजरती है, जिससे उनका घर दो हिस्सों में बंट जाता है। एक हिस्सा भारत में है और दूसरा हिस्सा म्यांमार में है। ऐसी भी स्थिति आई हुई है। अब आप सोच सकते हैं, लिहाजा लोगों से लोगों के बीच के संपर्क को सुविधाजनक बनाने के लिए इस तरीके का नियम दिया गया था ताकि यहाँ पर हाट के माध्यम से सीमा पार व्यापार हो। अर्थव्यवस्था को देखते हुए ये एक बहुत अच्छा फैसला था, लेकिन इस बहुत अच्छे फैसले को बदलता हुआ जियोपॉलिटिक्स सब खराब कर रहा है। और इसी वजह से अब भारत सरकार ये फैसला ले रही है कि बॉर्डर मिजोरम का हो, बांग्लादेश का हो या फिर और कहीं का हो, भारत के हर बॉर्डर से फ्री रिजीम को ख़त्म किया जाए और फ्री रिजीम के जगह यहाँ पर लाया जाए बाड़, ताकि सुरक्षा को और भी ज़्यादा मजबूत किया जा सके। ऐसे में लग रहा है जैसे सुरक्षा व्यवस्था में एक बहुत बड़ी सेंध लग गई हो। खैर, ओपन बॉर्डर आज की डेट में तो बिल्कुल भी सही नहीं है और जितनी जल्दी यहाँ पर बाड़ लग जाए उतना ही बेहतर होगा, वरना कल कब क्या हो जाए कहना मुश्किल है। वैसे आपको क्या लगता है सरकार का बाड़ लगाने का निर्णय कैसा है? कमेंट कर अपनी राय जरूर बताएं। जल्द मिलते हैं अगले वीडियो में नई खबर के साथ।